So what and how to talk with agents. आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपको आपके प्रोस्पेक्टिव एजेंट्स के साथ क्या बात करनी चाहिए और कैसे बात करनी चाहिए। इंश्योरेंस इंडस्ट्री में बिलीव मी ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको अभी भी नहीं पता है कि अपने प्रोस्पेक्टिव एजेंट्स यानी ऐसे लोग जिनको वो रिक्रूट करना चाहते हैं उनके साथ क्या बात की जाए या फिर कैसे बात की जाए। और इसी वजह से बहुत सारे लोगों को अपनी टीम में एजेंट्स को रिक्रूट करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट लगता है। लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद ये प्रॉब्लम आपको कभी भी फेस नहीं होगा, क्योंकि एंड में मैं किस तरह से how to talk जब बात करूंगा ना, तब आपको एग्जैक्टली आइडिया आ जाएगा कि अब तक आप क्या मिस्टेक्स कर रहे थे जिसकी वजह से आपको आपकी टीम में एजेंट्स को रिक्रूट करना इतना ज़्यादा डिफिकल्ट लग रहा था। सो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। सो चलिए शुरू करते हैं। हाय, मेरा नाम है रवि और अगर आप पहली बार आए हो इस चैनल पे तो आपको बता दूं कि Agents Recruitment.com के इस यूट्यूब चैनल पे हम ऐसी ही कई सारी मास रिक्रूटमेंट एक्टिविटीज़ के बारे में बात करते हैं जिससे ज़्यादा और बेहतर एजेंट्स रिक्रूट हो। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि एजेंट्स को रिक्रूट करने के ऐसे कई सारे यूनिक और प्रोडक्टिव तरीकों के बारे में हम बात करते हैं इस चैनल पे। सो हम बात कर रहे थे what and how to talk with agents, या फिर आपके एजेंट्स के साथ आपको क्या बात करनी चाहिए और कैसे बात करनी चाहिए इस टॉपिक के बारे में। देखिए, इंश्योरेंस इंडस्ट्री में ना मैनेजर्स को मैं पिछले 14 साल से ट्रेन कर रहा हूं और ऐसे कई सारे मैनेजर्स मुझे मिले हैं जिनको 10 साल का, 15 साल का, 20 साल का एक्सपीरियंस है, लेकिन आज भी बहुत ही सिंपल सवाल पूछते हैं कि सर एजेंट्स के साथ बात कैसे की जाती है? क्योंकि बिलीव मी अगर इस सवाल का जवाब आपके पास नहीं है ना, तो अच्छे से अच्छी प्रोफाइल भी आपके हाथ से निकल सकती है। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको पता होना चाहिए कि किसी भी प्रोस्पेक्टिव एजेंट के साथ आपको क्या बात करनी चाहिए और कैसे बात करनी चाहिए। तो सबसे पहले हम बात करेंगे क्या बात करनी चाहिए, यानी what to talk with agents. जब ये सवाल दिमाग में हो ना क्या बात करनी चाहिए, तब 3 पॉइंट्स को आप हमेशा याद रखना। इन 3 पॉइंट्स को अगर आप दिमाग में रखोगे ना, क्या बात करनी है इसका सॉल्यूशन आपको बहुत आसानी से मिल जाएगा। Point number 1, identify their present financial issues और फ्यूचर गोल्स। जी हाँ, किसी भी प्रोस्पेक्टिव एजेंट्स के साथ अगर हमें बात शुरुआत करनी है तो हम कैसे शुरुआत करते हैं, उसके प्रेजेंट फाइनेंशियल इश्यूज क्या है, अभी उसको जो प्रेजेंट में फाइनेंशियल नीड्स है उसको कंप्लीट करने के लिए, उसको फुलफिल करने के लिए कोई प्रॉब्लम आ रहा है। फॉर एग्जाम्पल, बच्चों की फीस भरने के लिए बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट लग रहा है, एक्सपेंसेस मैनेज नहीं कर पा रहा है, सेविंग हो नहीं रहा है, या फिर उसको हमेशा ये लगता है कि मेरे जो एक्सपेंसेस है वो बहुत ज़्यादा है और मेरा जो इनकम है ना वो बहुत ज़्यादा कम है। तो उसके करंट अभी के फाइनेंशियल इश्यूज के बारे में आपको उसके साथ बात करनी चाहिए। या फिर आपको ऐसा कोई प्रोफाइल मिलता है जिसको करंट फाइनेंशियल प्रॉब्लम है ही नहीं। फॉर एग्जाम्पल, आप डॉक्टर से मिलते हो, देखिए डॉक्टर जो होता है वो ऑलरेडी अच्छा पैसा कमा रहा होता है, राइट? तो उसको करंट फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स तो होंगे नहीं, तो फिर आप क्या करोगे? ऐसी सिचुएशन में आपको उसके फ्यूचर गोल्स के बारे में बात करनी चाहिए। एक एग्जाम्पल दूं, जब मैं डॉक्टर के साथ बात करता हूं ना तो हमेशा मैं उनको पूछता हूं कि डॉक्टर आप इतने अच्छे डॉक्टर हो, यानी जितने भी पेशेंट्स आपके पास आते हैं ना उनको जो भी दवाइयां आप लिख के देते हो उसका वाकई में काफ़ी अच्छा असर मिलता है, उनको काफ़ी अच्छा असर होता है, लोग जल्दी ठीक होते हैं, राइट? लेकिन इतने साल से मैं आपको देख रहा हूं, आप इसी क्लिनिक में काम करते हो और इसी क्लिनिक से इतने सारे पेशेंट्स को आप देखते हो, राइट? लेकिन कभी आपने ये नहीं सोचा कि क्लिनिक से हॉस्पिटल तक कैसे पहुंचा जाए? क्योंकि देखिए ना, आजकल हर किसी गली में एक स्पेशलिटी हॉस्पिटल ओपन कर रहे लोग, है ना, मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल्स ओपन हो रहे हैं। सो I am sure आपको भी कभी ना कभी ये तो दिमाग में आया ही होगा कि किस तरह से मैं क्लिनिक से अपना हॉस्पिटल ओपन कर सकता हूं, है ना। बिलीव मी, मैं पर्सनली ऐसे कई सारे डॉक्टर्स को जानता हूं जिनमें इतनी अच्छी स्किल्स नहीं होती है जितनी आप में है। तो I am 100% sure कि स्किल का तो प्रॉब्लम नहीं है, you have amazing skills. तो प्रॉब्लम कहां पे है? पैसों का? अगर हाँ, तो मैं आपको एक ऐसा पैसिव इनकम सोर्स जनरेट करने के लिए हेल्प कर सकता हूं जिसको आप अपने प्रोफेशन के साथ साथ संभाल सकते हो, और ये जो पैसिव इनकम सोर्स है ना, आपका हॉस्पिटल को खड़ा करने के लिए काफी मददगार साबित हो सकता है। So this is how I talk. मैं उनके फ्यूचर गोल्स के बारे में बात करता हूं और मैं उनको ये समझाता हूं कि इस प्रोफेशन से या फिर इस करियर अपॉर्चुनिटी से वो अपना फ्यूचर गोल किस तरह से सिक्योर कर सकते हैं या डेवलप कर सकते हैं। तो ये था पॉइंट नंबर 1। पॉइंट नंबर 2 ये है कि मैं हमेशा उनके स्किल्स को अप्रिशिएट करता हूं। जी हाँ, appreciate people on their skills. इससे क्या होता है पता है, अगर कोई अभी फाइनेंशियल प्रॉब्लम में है या फाइनेंशियल प्रॉब्लम से निकल नहीं पा रहा है और आप उसके स्किल्स की तारीफ करो ना कि भाई तुम इतने टैलेंटेड हो, इतने अच्छे स्किल्स है तुम में, तो I am 100% sure तुम काफी आसानी से अच्छा पैसा कमा सकते हो। सिर्फ प्रॉब्लम यह है कि अब तक तुम्हें अच्छी अपॉर्चुनिटी नहीं मिली, राइट? तो इसका जवाब है ना, यूजुअली कभी भी ना में नहीं आता। हर किसी को लगता है कि हाँ मैं बहुत ज्यादा टैलेंटेड हूं, लेकिन अब तक मुझे अच्छी अपॉर्चुनिटी नहीं मिली जिससे मैं अच्छा पैसा कमा पाऊं। तो इस तरह से जब आप उसकी स्किल की तारीफ करो ना, तो ऑटोमेटिकली उसका कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसका थोड़ा सा कॉन्फिडेंस बिल्डिंग अगर आप करो ना, तो ऑटोमेटिकली वो आप पे विश्वास करना शुरू कर देता है। देखिए, तारीफ तो सबको अच्छी लगती है ना, राइट? तो थोड़ी सी तारीफ करने में क्या हर्ज है? अगर आप उसकी स्किल्स की तारीफ करते हो, उसमें थोड़ा सा कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है तो आप ही के लिए अच्छा है, राइट? और उसके बाद तीसरा पॉइंट ये है कि हमें उसको ये समझाना है कि भाई ये जो आपका गोल है या फिर ये जो आपके प्रॉब्लम्स है ना, करंट प्रॉब्लम्स या फ्यूचर गोल जो है ना, वो सपोर्ट के बगैर आप अचीव नहीं कर पाओगे। जी हाँ, अगर वो पॉसिबल होता तो अब तक तो वो कंप्लीट हो गया होता, राइट? आपका फ्यूचर गोल जो आपने डिसाइड करके रखा हुआ है, क्लिनिक से हॉस्पिटल तक जाना, वो अचीव हो गया होता। या फिर अभी जो करंट प्रॉब्लम में आप फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स में हो, उससे कई पहले काफ़ी टाइम पहले आप बाहर निकल चुके होते, राइट? लेकिन ऐसा हुआ है क्या? नहीं हुआ है। It means that you need a support. So मैं आपको इस अपॉर्चुनिटी में किस टाइप का सपोर्ट दे सकता हूं? सबसे पहले ब्रीफ में मैं उसको अपॉर्चुनिटी क्या है वो समझाता हूं कि इंश्योरेंस इंडस्ट्री में जब आप काम करोगे ना तो आपको कई सारे लोगों को मिलना पड़ेगा, उनके साथ बात करना पड़ेगा, राइट? तो अगर फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आपके पास कोई नाम और नंबर नहीं है, आपको पता ही नहीं है कि मैं किसके साथ बात करूं, तो मैं आपको डेटाबेस भी प्रोवाइड कर सकता हूं। मैं आपको नाम और नंबर दूंगा जिसके साथ आप बात कर सकते हो, उनके साथ कैसे बात करनी है, क्या बात करनी है वो भी बताऊंगा मैं। इन सारे लोगों को भी आप किस तरह से फाइनेंशियल डिफिकल्टी से बाहर निकाल सकते हो वो भी मैं बताऊंगा आपको। तो सबसे पहले ये काम कैसे होता है मैं आपको करके बताऊंगा। आपको पहले ऑब्जर्व करना है, उसके बाद आप ये काम करोगे और मैं ऑब्जर्व करूंगा। और ऐसे ही धीरे धीरे जब आप अपनी स्किल्स को डेवलप करते हो, कौन से टाइप्स की skills? Selling skills, product knowledge, closing skills, या फिर क्लाइंट के साथ जो नीड एनालिसिस किया जाता है उसकी स्किल, धीरे धीरे ये जब स्किल्स आप में डेवलप होनी शुरू हो जाएगी ना, तब आप ऑटोमेटिक ऑटो मोड पे काम करना शुरू कर दोगे, तब आपको मेरी इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ऐसे तीन चीज़ों के बारे में आपको उसके साथ बात करनी है, राइट? कौन कौन सी तीन चीज़ें? पॉइंट नंबर 1, उसके करंट फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स के बारे में बात करो या फिर उसके फ्यूचर गोल्स के बारे में बात करो। पॉइंट नंबर 2, आपको उसके स्किल्स के बारे में अप्रिशिएट करना है और उसका कॉन्फिडेंस बिल्डिंग करना है। और पॉइंट नंबर 3, आपको उसके साथ आप क्या उसको सपोर्ट दे सकते हो उसके बारे में बात करना है। ये तीन बातों को जब भी आप करते हो ना, अपने पहले इंटरेक्शन में अपने एजेंट्स के साथ, आपका एजेंट काफ़ी अच्छी तरह से कन्विंस हो सकता है। तो उसके बाद हम बात करते हैं हमारे पॉइंट नंबर 2 के बारे में, और वो है हमें हमारे एजेंट्स के साथ कैसे बात करनी चाहिए, how to talk with agents. इसके बारे में बात करने से पहले मैं एक छोटा अनाउंसमेंट करना चाहता हूं, और वो ये है कि मेरा जो नेक्स्ट बैच है how to mass recruit agents, ये Online Training Program है, ये शुरू हो रहा है 1 जून से लेके 4 जून तक। ये 4 दिन का Training Program है, हर रोज शाम को 8 से लेके 10 बजे तक का टाइम है।
इस Training Program में जितने भी लोग पार्टिसिपेट होंगे उनको मेरी तरफ से एक सर्टिफिकेट भी मिलने वाला है। इस Training Program में मैं स्टेप बाय स्टेप सिखाने वाला हूं कि आप अपने लोकल एरिया में किस तरह से मास रिक्रूटमेंट स्ट्रैटेजीज को इंप्लीमेंट कर सकते हो और अपनी टीम में बल्क में एजेंट्स रिक्रूट कर सकते हो। इस Training Program को अटेंड करने के बाद ना आपको जिंदगी में कभी भी किसी को कन्विंस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी या फिर 1-to-1 recruitment करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यानी वो होता है ना, एक एक करके लोगों को फोन करो, अपॉइंटमेंट जनरेट करो, उनके घर पे जाओ, उनके ऑफिस पे जाओ, फॉलो अप करो, ये पूरा प्रोसेस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप बल्क में एजेंट्स को रिक्रूट करना सीख जाओगे। इस Training Program में रजिस्टर करने के लिए आपको व्हाट्सएप पे सिर्फ हाय और अपना नाम लिख के भेज देना है। मैं सामने से सारी डिटेल्स आपको सेंड कर दूंगा REGISTRATION LINK के साथ। मेरा व्हाट्सएप नंबर है 9714991661। मैं फिर से रिपीट करता हूं, 9714991661। I am sure आप इस Training Program को ज़रूर रजिस्टर करेंगे और अपनी टीम में बल्क में किस तरह से एजेंट्स को रिक्रूट किया जाता है वो ज़रूर सीखोगे। सो हम बात कर रहे थे हमारे दूसरे पॉइंट के बारे में, आपको आपके एजेंट्स के साथ कैसे बात करनी चाहिए। देखिए, मैं इंश्योरेंस इंडस्ट्री में कई बार मैनेजर्स को ये समझाता हूं कि आपका कोई भी स्क्रिप्ट हो, कैसा भी स्क्रिप्ट हो, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि सामने वाले बंदे को ना आपका इंटेंशन सही लगना चाहिए, आपकी नीयत साफ लगनी चाहिए, है ना। यानी सामने वाले को ये फील नहीं होना चाहिए कि आप टारगेट के लिए उसके पीछे पड़े हो। इनफैक्ट उसको ये लगना चाहिए कि आप उसकी मदद के लिए आए हो, आप उसको हेल्प कर सकते हो फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स में से बाहर निकलने में। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपका इंटेंशन अच्छा है, ये अगर उसको पता चल जाए ना तो वो बंदा आपकी टीम में ज़रूर ज्वाइन होगा। और उसके बाद आपको ये भी उसको दिखाना चाहिए कि ये काम आपका पैशन है, सिर्फ काम नहीं है। क्योंकि कई बार आपने देखा होगा लोगों को बोलते हुए या फिर मैनेजर्स को बोलते हुए कि ये मेरा काम है इसलिए मैं लोगों को रिक्रूट करता हूँ। इसका मतलब क्या, ये कैसे साउंड करता है पता है कि हाँ भाई ये मेरा काम है, मुझे टारगेट होता है इस पे, मुझे करना पड़ता है, इसलिए मैं आपको रिक्रूट कर रहा हूँ। क्या ये दिखाना चाहते हो आप लोगों को? नहीं, राइट? सो आपको उनसे इस तरह से बात करनी चाहिए जैसे ये आपका पैशन है, आपको अच्छा लगता है ये काम, आपको काफ़ी सुकून मिलता है इस काम को करके कि आप हर रोज़ लोगों को फाइनेंशियल डिफिकल्टीज से निकाल रहे हो, आप इनकम अपॉर्चुनिटी दे रहे हो। अगर इस पैशन से लोगों के साथ बात करोगे ना तो I am 100% sure लोग आपकी टीम ज़रूर ज़रूर ज्वाइन करेंगे। तो I am sure आज का वीडियो जो है वो आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा होगा। अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। देखिए, शेयर करना ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इंश्योरेंस इंडस्ट्री में आज भी ऐसे कई सारे लोग हैं जिनको ये नहीं पता है कि अपने प्रोस्पेक्टिव एजेंट्स के साथ क्या बात करनी चाहिए और कैसे बात करनी चाहिए। तो अगर आप इस वीडियो को उनके साथ शेयर कर दोगे ना, तो बिलीव मी उनको बहुत बड़ी हेल्प हो जाएगी। So how to mass recruit agents ये 1 जून से 4 जून तक चलने वाला है। इस Training Program में बहुत ही लिमिटेड सीट्स बची हुई है, सो प्लीज अपने आप को जल्द से जल्द रजिस्टर कीजिए। इस Training Program को रजिस्टर करने का लिंक बाय the way मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, तो I am sure आप अपने आप को अभी ही रजिस्टर करोगे। See you in the training program.